तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले प्रॉब्लम को देखो कि इसमें क्या है। इसमें कह रहा है कि बेसिकली ये ऐसा प्रॉब्लम बार बार आ रहा है। ये circular road है जिसका radius फाइव मीटर है, एंगल ऑफ banking, ये वाली जो एंगल है थीटा, वो ऑलरेडी यहाँ पे दिया हुआ है थर्टी degree, ठीक है ना। ये रोड ऐसे ऐसे रोड आ रहा था, तो यहाँ पे मोड़ था, तो मोड़ पे जो रोड होता है वो हॉरिजेंटल से थीटा degree झुक जाता है ऐसा कुछ, ठीक है ना। और इधर से ये स्कूटी वाला सीधा आ रहा था, अब इसको यहाँ मोड़ना है, तो ये सर्कल है, जिस सर्कल में ये मुड़ेगा, ठीक है ना, तो इस सर्कल का जो radius है वो ऑलरेडी फिफ्टी मीटर दे रखा है और थीटा जो है वो थर्टी degree है, क्लियर है। तो what should be the maximum speed so that friction is not, what should be the speed, मतलब यहाँ पे फ्रिक्शन यूज ही ना हो इसके मोड़ने में, तो ये कितना स्पीड रखे, ठीक है। तो अब देखो डायरेक्ट तो तुम्हें फार्मूला याद है कि अगर इंक्लाइंड प्लेन पे फ्रिक्शन न यूज हो तो मैक्सिमम स्पीड जो रखा जा सकता वो होता है आर जी टेन थीटा। ये क्या होता है, ये मैक्सिमम स्पीड होता है जब फ्रिक्शन not in used, जब म्यू, ठीक है ना, म्यू यूज नहीं हो रहा, फ्रिक्शन जीरो है, ठीक है। I hope कि आपको डिराइव किए होगे, दूसरे वाले क्वेश्चन देख लेना, किसी को भी दिक्कत है तो बहुत बार डिराइव किया हूँ। तो यहाँ से स्पीड निकालना है तो डायरेक्ट यहाँ से मैक्सिमम स्पीड निकाला जा सकता है। आर की वैल्यू यहाँ टेन ले लेते हैं, जी की वैल्यू टेन ले लेते हैं, और ये टेन थर्टी, ठीक ना, टेन थर्टी अगर रखोगे तो फाइनली जो ये आ जाता है टेन थर्टी की वैल्यू, तो ten multiplied by ten is equal to one by root three, और ये सब कुछ कहानी अंडर रूट। तो सॉल्व करने ना भी जो आ जाता है यहाँ से मैक्सिमम स्पीड, तो मैक्सिमम स्पीड फाइनली यहाँ आ जाता है वी मैक्स जो है वो आ जाता है सेवनटीन मीटर पर सेकेंड, ये वाली चीज़, ठीक है। तो this is the final solution of this problem. Thanks for watching this video.